So hello guys welcome back to the another video in my channel level 63 ff तो उम्मीद करता हूँ आप सब लोग बढ़िया होंगे और आगे भी बढ़िया रहना। सो, आप सब लोगों ने वीडियो के टाइटल और थंबनेल को तो देख ही लिया होगा। सो, आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। सो, वीडियो को पूरा एंड तक देखो। और अगर आप हमारे चैनल में नए हो तो ज़रूर से एक सब्सक्राइब कर दो क्योंकि इससे आप लोगों को दो फ़ायदे हो गए। पहला आप हमारे फैमिली के एक मेंबर बन जाओगे और दूसरा आप हमारे गिवअवे में ज्वाइन कर सकोगे। So without wasting any time let's start the video. Intro के बाद आप सब लोगों का फिर से स्वागत है मेरे चैनल लेवल 63 एफएम में। तो गाइस बहुत बंदे ने ये comment किया था कि भाई Bluestucks 5 का Keymaping Tutorial लाओ। तो गाइस आज इस वीडियो में Bluestucks 5 का ही ट्यूटोरियल लाया हूँ। तो इस वीडियो को देखने के बाद आप सब लोगों को तो समझ आ ही जाएगा। तो बढ़ते हैं मेन टॉपिक की ओर। गाइज ये मेरा कस्टम हुड है। अगर आपको इसके लिए भी एक वीडियो चाहिए तो comment बॉक्स में comment जरूर से कर देना, मैं इसके लिए भी एक वीडियो बना दूंगा। तो गाइज यहाँ पे Bluestucks के आइकॉन पे टैप करने के बाद ये जो प्लस वाला आइकॉन है यहाँ पे आप लोगों को टैप कर देना होगा और टैप कर देने के बाद आप लोगों के सामने कुछ इस तरह का एक इंटरफेस सामने आ जाएगा। तो यही Keymaping का सेक्शन है। तो गाइज ये है डब्ल्यू ए एस डी यानी कि हमारा जो जॉयस्टिक वाला बटन ये है। तो गाइज हम एक एम बटन ले लेते हैं मैप को खोलने के लिए। इस एम बटन को मैप के ऊपर ही रख देते हैं और उसके बाद कीबोर्ड का जो टैब वाला की है उसको हम ले लेते हैं और उसको रखते हैं हमारी बैकपैक के ऊपर। टू बटन को ले लेते हैं मेडिकिट यूज के लिए। एफ बटन को ले लेते हैं ऐड की करके, क्योंकि एफ बटन को हम लोग रख रहे हैं रन पे। स्पेस बटन को रख रहे हैं हम लोग जंप के ऊपर और ई बटन को यूज कर रहे हैं हम लोग क्राउच के ऊपर। कैरेक्टर एबिलिटी के लिए हम लोग भी बटन को यूज कर लेते हैं। क्विक वेपन स्विच के लिए हम शिफ्ट बटन को यूज करते हैं और गाइज सोने के लिए हम लोग Z बटन का यूज़ करते हैं। तो गाइज अब हम चार टी बटन लेते हैं, लूट वाले सेक्शन पे रख देते हैं क्योंकि एक टी को दबाया तो सब कुछ उड़ जाएगा। गाइज मैं स्कोप ऑन ऑफ के लिए माउस टू बटन की यूज़ करता हूँ, यानी कि माउस का जो राइट बटन है उसको। और अब गाइज एक आर बटन को ले लेते हैं क्योंकि आर को रख रहे हैं हम रिलोड के ऊपर। एक कैप्स लॉक बटन को ले लेते हैं क्योंकि उसको रख रहे हैं हम फर्स्ट वेपन के ऊपर। और एक एक्स ले लेते हैं हमारे सेकंड वेपन के ऊपर। और एक जी बटन ले लेते हैं गन स्विच के लिए। और एक क्यू बटन ले लेते हैं ग्लूअल के लिए। तो गाइज ये हो गया हमारा फुल Keymaping। और गाइज अगर आपको मैक्रो वगैरह कुछ करना है तो मेरे चैनल में जाके एक बार से ज़रूर से चेकआउट कर लेना, क्योंकि मैंने वहाँ पे ग्लूअल और ए डब्ल्यू एम का मैक्रो वाला ट्रिक वहाँ पे डाल रखा है। तो गाइज मैं उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप सब लोगों को अच्छा और हेल्पफुल लगा होगा। अगर लगा है तो comment बॉक्स में एक ज़रूर से comment कर देना और ये Video आप लोगों को कैसा लगा वो भी comment में comment करके जाना।
O som.
तो गाइज आज के लिए बस इतना ही, मिलता है किसी नेक्स्ट वीडियो में।
Chegou a hora, solta o som.
तब तक stay safe, stay at home, bye bye, see everyone, love you all.
Chegou a hora, solta o som.